नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आप सभी का स्वागत करता हूं Budget Gardening चैनल पे। तो आप देख सकते हैं कि हमारे सामने में एक succulent प्लांट रखा हुआ है और ये एक Graptosedum की एक वेराइटी है। तो हमारा जो प्लांट है वो काफ़ी हेल्दी है, बट मुझे लग रहा है कि इसकी जो ग्रोथ है उतनी अच्छी नहीं हो रही है जितनी इसकी होनी चाहिए थी। और वैसे भी विंटर का सीजन है और विंटर का सीजन succulent के लिए ग्रोइंग सीजन होता है, बट ये मेरा जो प्लांट है वो काफ़ी लंबे समय से इसी चार इंच के पॉट में लगा हुआ है, शायद इसीलिए ये अच्छी तरीके से ग्रो नहीं कर रहा है। और मुझे लगता है कि इसका जो रूट बाउंड है वो हो चुका है। और आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा पॉट है ये एक दो जगह से टूट गया है, तो इसलिए भी हमें इसे रिपॉट करना ज़रूरी है ताकि इसे हम नए पॉट में शिफ्ट करें। तो अभी के लिए अपने प्लांट को साइड में रखते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Potting Mix की। वैसे तो मैंने specific cactus succulent potting mix का वीडियो मैंने इस चैनल पे अपलोड कर रखा है, तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। मैं उस वीडियो का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो उस वीडियो में हमने काफ़ी डिटेल में बात किया है कि जो हमारा Cactus और succulent का Potting Mix है वो कैसा होना चाहिए, इसलिए मैं इस वीडियो में काफ़ी डिटेल में नहीं जा रहा। तो ये जो आप हमारा Potting Mix देख रहे हैं ये हमने पहले से तैयार कर रखा है और ये बहुत ही बेसिक सा Cactus और succulent Potting Mix है। इसमें सैंड है और सैंड से निकलने वाला कंकड़ है, Cocopeat है और वर्मी कंपोस्ट है। इसके अलावा इसमें Fungicide पाउडर है, Neem Khali है और Bonemeal मिला हुआ है। और ये बहुत ही बेसिक सा Potting Mix है, आप इस Potting Mix को बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं। इन सब के अलावा भी आप एक पॉटिंग मीडिया का यूज़ कर सकते हैं, वो है सिंडर। हमारे यहाँ सिंडर आसानी से नहीं मिलता, हमें ऑनलाइन मंगवाना पड़ता है और वो फिर थोड़ा कॉस्टली हो जाता है, इसलिए हम यूज़ नहीं कर पाते हैं। बट अगर आपके पास सिंडर है तो आप सिंडर को भी as a potting media use कर सकते हैं। उसमें कुछ नहीं करना, सिर्फ सिंडर में आपको वर्मी कंपोस्ट, Fungicide पाउडर, Neem Khali और Bonemeal मिलाना है और आपका जो Potting Mix है वो तैयार हो जाएगा। और ये जो सिंडर है वो काफ़ी अच्छा ग्रोइंग मीडिया है Cactus के लिए, succulent के लिए, एडेनियम के लिए और गुलाब के लिए। तो अगर आपके पास सिंडर है तो आप सिंडर का यूज़ करें, और अगर सिंडर नहीं है तो जो मैंने Potting Mix बताया है आप उसे भी बहुत आसानी से अपने घरों में तैयार कर सकते हैं, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं पॉट की। तो मैं इस अपने succulent प्लांट को रिपॉट करने के लिए सात इंच का एक सैलो पॉट यूज़ कर रहा हूँ और इस पॉट में जो हमारा succulent प्लांट है वो अगले एक साल तक काफ़ी अच्छे से ग्रो करता रहेगा, हमें रिपॉट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये जो पॉट है बेसिकली एक हैंगिंग पॉट है जो कि मुझे आया था Smart Grow की ओर से।
और लास्ट एक साल से मैं इस पॉट का यूज़ कर रहा हूँ और अभी तक आप देख रहे हैं कि हमारे जो पॉट की कंडीशन है वो काफ़ी अच्छी है। और आप देख सकते हैं कि इसका जो बेस है वो बिल्कुल फ्लैट बेस है, इसी कारण से मैं इसे नॉर्मल पॉट की तरह यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर आप भी पॉट या गार्डनिंग से संबंधित किसी भी चीज़ को परचेज करना चाह रहे हैं तो आप Smart Grow को कांटेक्ट कर सकते हैं। उनका नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो चलिए अब टाइम आ गया है कि अपने प्लांट को रिपॉट करते हैं। तो सबसे पहले हम इस प्लांट को पॉट से निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा प्लांट पॉट से बाहर आ गया है और इसका जो रूट बाउंड है वो हो रखा है और इसीलिए इस प्लांट का जो ग्रोथ है वो रुक गया था। तो चलिए अब इस रूट बॉल को ज़्यादा डिस्टर्ब किए बिना थोड़ा सा जो Potting Mix है वो हम पहले से इसे निकाल लेते हैं, जिससे जो हमारा रूट है वो थोड़ा फ्री हो जाए और बिल्कुल भी कॉम्पैक्ट ना रहे और बहुत आसानी से नई Potting Mix में सेट हो जाए। तो चलिए अब इस प्लांट को नए पॉट में शिफ्ट करते हैं। और आप देख सकते हैं कि हमारे पॉट में काफ़ी सारे ड्रेनेज होल्स बने हुए हैं, जो कि हमारे प्लांट के लिए काफ़ी अच्छा है। जितना भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो आसानी से और जल्दी से ड्रेन आउट हो जाएगा। तो सबसे पहले हम इस पॉट के जो ड्रेनेज होल है उनको कवर कर रहे हैं। इसके लिए आप ईंट के टुकड़े या जो गमले के टूटे हुए टुकड़े होते हैं, सूखी पत्तियां होती हैं या फिर जो पत्थर के टुकड़े होते हैं, आप उसका यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब हमने जो Potting Mix तैयार कर रखा था उसे एक हाइट तक भर लेंगे और इसके बाद अपने प्लांट को हम इसमें रख कर देख लेंगे कि हमारी जो प्लांट की हाइट है वो सही आ रही है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो प्लांट है वो बिल्कुल सही हाइट पे है। तो अब हमें क्या करना है कि हमारी जो बची हुई Potting Mix है उसे हम साइडों से भर देंगे और उसे हल्के हाथों से दबा देंगे, जिससे हमारा जो प्लांट है वो इस Potting Mix में बिल्कुल स्टेबल हो जाए। तो अब हमें सिर्फ इसमें पानी देना है। तो हमारा इस succulent प्लांट को रिपॉट करने का जो काम है वो पूरा हो गया है। अगर अब भी आपके मन में किसी तरह का सवाल है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं। और हमारा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। Thank you for watching this video.